Hello everyone, welcome to our YouTube channel Study Utsav. आज हम लोग SEBA HSLC examination 2016 general science का क्वेश्चन पेपर देखेंगे और इसका जो आंसर शीट कॉपी चेक करने के लिए board of secondary education Assam जो आंसर शीट तैयार करती है कॉपी चेक करने के लिए, उस आंसर शीट को भी मैं यहाँ शेयर करूँगा और इसके कुछ क्वेश्चन को मैं एक्सप्लेन करूँगा। सो, आइए देखते हैं इस क्वेश्चन पेपर में क्या-क्या क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं जो बोर्ड एग्जाम 2022 के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए इस पेपर को शुरू करते हैं। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं या अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि इस तरह का जो भी मैं इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और हर इंपॉर्टेंट वीडियो को आप देख सकें। तो चलिए हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, साइंस में 1 मार्क के 10 क्वेश्चन होते हैं एमसीक्यू। सो पहला क्वेश्चन जो है, the above reaction is an example of, ये जो रिएक्शन है यह किसका एग्जाम्पल है? तो इस देखिए देखिए क्या होगा, एल्युमिनियम जो है ये आयरन को डिस्प्लेस कर देगा, ठीक है, और खुद जाके इसके जगह में बैठ जाएगा और एफी को अलग कर दिया, ठीक है। तो इसलिए इसको क्या बोलेंगे हम लोग, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो इसका आंसर क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगा, ठीक है। तो देखिए इसका आंसर होगा सी और डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। ओके, देखिए क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, a solution turns red litmus blue. एक सोल्यूशन जो है रेड लिटमस को ब्लू बनाता है। The pH of the solution is, तो सोल्यूशन का पीएच क्या होगा? तो देखिए रेड लिटमस को जो ब्लू बनाता है वो क्या होता है, बेस होता है, क्योंकि बेस ही ब्लू बनाता है, ठीक है। इसको आप इस तरह से भी याद कर सकते हैं, शॉर्टकट में ट्रिक है, B for blue and B for base. तो ब्लू बनाता है कौन, बेस, बेस ही ब्लू बनाता है, ठीक है। सो बेस का पीएच क्या होता है, 7 से ज्यादा, तो इसका आंसर 7 से ज्यादा जो भी रहेगा उसे हम टिक कर देंगे। तो देखिए 7 से ज्यादा क्या दिया हुआ, 10 दिया हुआ है, so answer is 10। Question number 3 देखिए, which of the following metals react violently with cold water. Cold water के साथ में कौन रिएक्शन वायलेंटली करता है? सो, इसका आंसर होगा सी, सोडियम। या चैप्टर 3 का क्वेश्चन है। ओके, क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, in the periodic table of the elements in a period from left to right atomic radius gradually, answer होगा बी डिक्रीजेज, आंसर होगा बी डिक्रीजेज।
क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, यह क्वेश्चन दिया हुआ है, यह चैप्टर 12 का है और हर क्वेश्चन के बगल में चैप्टर लिख दिया हूं ताकि आपको समझने में आसान होगा कि कौन सा चैप्टर का है। सो इसका आंसर होगा डी, वन is to root two. इसका आंसर क्या होगा? डी। क्वेश्चन नंबर 6, इसका आंसर होगा C, nuclear energy. Question number 7 का आंसर होगा A, cerebellum. Question number 8 answer होगा B, peeled skin of mango. Question number 9, इसका आंसर होगा, इसका आंसर होगा D, cytoplasm. Question number 10, इसका आंसर होगा A, sorry B, analogous. So इस तरह से 10 मार्क्स के जो 10 एमसीक्यू क्वेश्चन थे वो कंप्लीट हो गए। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 11 चैप्टर 4 का है, क्वेश्चन नंबर 12 चैप्टर 2 का है, क्वेश्चन नंबर 13 इसका आंसर आपका पेज नंबर 158 एच लिखे हैं, एच का मतलब हिंदी बुक, हिंदी मीडियम का जो बुक होगा उसमें पेज 158 मिल जाएगा, और जहाँ ई लिखे होंगे वहाँ में इंग्लिश मीडियम का बुक पेज नंबर होगा। ओके, क्वेश्चन नंबर 14, या देखिए पेज 138 हिंदी बुक में मिल जाएगा इसका answer. Question number 15, question number 16, question number 16 का और, question number 17, question number 18, 18 का और, question number 19, question number 20, 20 B, 21, question number 22। इस तरह से पूरे क्वेश्चन पेपर को हम लोग पहले देख लेते हैं, उसके बाद में लास्ट में मैं इस पूरे पेपर का सलूशन जो आसाम बोर्ड द्वारा तैयार किए गए हैं उस आंसर शीट को भी मैं शेयर करूंगा। Question number 23, question number 24, Question number 25, 25 का और 26, 26 का और 27, 27 का और 28, 29, 30, 31, question number 32 A, 32 B, C, D और ए, बी, सी, 33 का ए, 33 ए, 33 बी और क्वेश्चन नंबर 34 और 35, 35 का और 36, 36 का और। तो इस तरह से हम लोगों ने पूरे क्वेश्चन पेपर को देख लिया। अब चलिए इसका आंसर शीट जो board of secondary education Assam द्वारा तैयार किया जाता है आंसर शीट को चेंज करने के लिए स्टूडेंट्स का, चलिए उस शीट को हम लोग देखते हैं, आंसर शीट को देखते हैं। देख सकते हैं board of secondary education Assam high school leaving certificate H S examination 2016 general science. तो देखिए कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है। उसके बाद सारे एमसीक्यू का आंसर यहाँ में दिया हुआ है। तो इस तरह से बोर्ड द्वारा जो आंसर तैयार किया गया है सारे एमसीक्यू का आंसर यहाँ दिया हुआ है, सब 1 मार्क्स के हैं। क्वेश्चन नंबर 11 सेक्शन बी यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, इसमें 1 मार्क्स का है। क्वेश्चन 12, क्वेश्चन 13, देखिए मैं यहाँ में एच लिख दिया हूँ, इसका मतलब हिंदी बुक में पेज नंबर इतना मिल जाएगा, ठीक है। यह सारे आंसर बोर्ड द्वारा तैयार किया गया है, सो आप देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 14, 15, 16, 17, देखिए हमें किस तरह से स्टेप मार्किंग मिलता है। जैसे मान लीजिए 17 क्वेश्चन है तो ये लिखेंगे तो हाफ मार्क्स मिलेगा, इसके लिए फिर हाफ मार्क्स मिलेगा, फिर इतना लिखेंगे तो हाफ मार्क्स और मिल जाएगा, फिर इतना लिखेंगे तो हाफ मार्क्स और मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हर स्टेप में आपको मार्क्स मिलता है, इसलिए हर स्टेप को अच्छी तरह अच्छी तरह से लिखना है। क्वेश्चन नंबर 18, 18 का और क्वेश्चन नंबर 19, देखिए यहाँ लिखा हुआ है पेज 144, that means यह पेज 144 इंग्लिश मीडियम का बुक में मिल जाएगा। देखिए यहाँ लिखा हुआ है पेज नंबर 209 एच, एच का मतलब हिंदी मीडियम का बुक में मिल जाएगा। Question number 21, question number 22, 23, 24, 24 का और 25। तो यह 2016 का जो क्वेश्चन नंबर था उसका पूरा आंसर शीट है। यह क्वेश्चन नंबर 25 का और है। यह लिखा हुआ है page 138 H, H means Hindi medium का बुक में मिल जाएगा। 26, यहाँ लिखा हुआ है page 151 E means English medium का जो बुक है उसमें पेज 151 में इसका आंसर मिल जाएगा। Question number 27, question number 28, 29, 30, 31, question number 32, 32 का और 33, 33 का और 34, 34 का और 35, 35 का और देखिए 36, 36 का और। तो इस तरह से हम लोगों ने SEBA HSLC examination 2016 general science का क्वेश्चन पेपर देखा जो बोर्ड एग्जाम 2022 के लिए इम्पोर्टेंट है, और इस क्वेश्चन पेपर का पूरा आंसर शीट हम लोगों ने देखा।
तो आई होप यह वीडियो आप लोग के लिए वेरी यूजफुल होगा। और अगर आप चाहते हैं कि इस क्वेश्चन पेपर को मैं पूरा एक्सप्लेन करके सोल्व करा दूं तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, मैं आपके कमेंट का इंतजार करूंगा। और अगर आप कमेंट करते हैं तो आपके कमेंट को देखकर मैं इस पूरे पेपर को एक्सप्लेन करके स्टेप बाय स्टेप पूरा समझाते हुए मैं सोल्व करा दूंगा। तो आई होप यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक न्यू वीडियो में। Thank you.